कि अगुद्ध दोस्तों गुड़ मॉनिंग तो स्वागत आपका एक बार फिर मेरे चनल फ्लाइंग वील्स में तो दोस्तों आज नए सुबह के साथ हमारे नए ब्लोग की सुरुवात होने जा रही है आज हम जा रहे हैं पॉड़ी के जाना है हमें दीवादेवी टेमपल तो यहां से लगबर 100-300 किलो मेटर हमें जाना है तो अभी सुबह के बज़ेंच है और हमारे सारा का सारा सामल लोड हो चुका है यह देखिए और मेरे ताज जा रहे था नूँ तो यह देखिए अभी सारी जगा लाइट वाइट जली हुई है अब यह दो पूरी तरह ते उजाला भी नहीं हुआ है और दिखाते हैं भी आपको रिसी के स्क्राफ से जाएंगे तो वहां के प्यारे प्यारे फ्यारे विजो दिखा देखिए तो आज की जर्णी थी हमारी देरदुन से दीवादे भी तक की जहां जाने के लिए हमने सुबह के साथ बज़े अपनी राइडी स्टार्ट की और ये ट्रिप प्लैन की थी हमारे बाकिसाथियों ने जिन्होंने हमें मिलना था जैरी खाल से तो यहां से जैरी खाल की दूरी लगबग डेड़ सो किलोमेटर हमें और चलनी थी सुगाई में पहुंच चुके थे लगबग 14-15 किलोमेटर आगे और अभी हम थे नील कंट्रोली रूल पे तो यहां से दूप बी काफी अच्छी थी और व्यूस भी बहुत ही सुन्दर थे तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं रिसी केस से लगबग 90 किलोमेटर आगे और यहां से अभी हमें जाना है जैरी खाल के लिए लगबग 60-50 किलोमेटर और तो यहां से पीछे का व्यूव मैं आपको दिखाता हूँ और दूसरी साइड यह देखे तो यह सुन्दर थी जगह हमें पढ़ती है गैंट खाल से थोड़ा सा आगे और यहां से चारों और के नजारे बहुती सुन्दर दिखाए देते हैं सोलमोस्ट हम पहुंच चुके हैं गुमखाल और यहां के अभी हमें जाना है जैरी खाल जहां से कि बिल्लो और आसिस आएंगे और उसके बाद आगे के राइड हम स्टार्ट करेंगे कुछी देर में तो दोस्तों लगबग आदे घंटे वेट करने के बाद फाइनली आसिसी पहुंच चुके हैं और बिल्लो जा चुका है आगे उसने हमें देख लिया था लेकिन उसने हमें इगनोर किया और अगे उसको आगे जा कि बताते हैं तो गुम्खाल में लगबग तीस मिनट का दाइस लेने के बाद हमने फिर से सुरुग के अपने आगे का रास्ता और अब हम पहुंच चुके थे चौन्द कोर्ट की इन सुन्दर सी वादियों में और यहां से अभी दीवा-दीवी की दूरी मात्र तीस से पैंतिस जहां से कि हम अपना सामान ओमन लेंगे और उसके बाद आगे की आगे का सफर तैय करेंगे तो देखें यहां से पीछे के व्यूज और बहारियां देखें किनी सुन्दर दिखाए देरी है और यहां पर यह लोग फोटो सूट करने लगए मेरे साथ वाले तो मैं दिखाता यह देखें गोर्जी का यूनिवर्सल पोज है यह देखें हमारी गड़े में पूरा सामान लोड हो रुख है तो गाइस अम फाइनली पुँच चुके हैं एक इश्वर मार्केट में और यहां से हमें थोड़ा सा राशन होगा रह लेना है और पिछ्छे आप बच्ची को देखे रहोंगे अपने चब के लिए जसमों के साथ बैख भी है और बैग नहीं था अर आरे बास राशन के लि तो दोस्तों मन्जिल के काफी करीब है और यहां से दीव भगवती का मंदिर मातर 13 से 14 किलोमेटर और बचा हुआ है और ठीक आगे जो यह चोटी दिखाए दे रही है यहीं है मात दीव भगवती का सुन्दर सा मंदिर और ट्रेकिंग तो हम करेंगे कल स्टार्ट तो अभी हम जहां पर खड़े हैं यह है चमनाओ गाउं यहां तर ठीक नीचे की तरफ जो गाउं पड़ता है उस गाउं का नाम है चमनाओं और आज हम कहीं जंगल में रुक के नैट कैम्पिंग करेंगे तो फ्रेंट्स हम पहुंचने वाले हैं बहुत ही जल्द दीवा-देवी और यहां से अभी दीवा-देवी की दूरी लगबख 6-7 किलोमेटर और बची हुई है तो हम गवारी मार्केट क्रॉस काट चुके हैं और यहां पर हम रुके हुए हैं यहां देखे नीचे कितना प्यारा सा गांव ही है और दीवा-देवी का टेंपल पड़ेगा है यहां पर कहां गया जाना है वहां और आज हम रास्ते में रुपने वाले हैं तो देखते हैं इतरी आस-पास अगर हम बहुत है कि जाती है जहां पर पानी वान ही हो तो हम वहीं रुप जाएंगे तो दोस्तों यह देखिए यह गाउं कितना तुंदर लग रहा है और प्राकरिक संपदाओं ते परिपून यह गाउं कि यहां है नदी है कि फैंली हम पहुंच चुके हैं जलपाड़ी जहां पर कि हम अपनी बाइक पार करेंगे और उसके बाद यहां से निकलेंगे उपर और कोई अच्छी सी जगह देखिए हैं आज नाइट केमपेंग करेंगे जो कि घने जंगल में होने वाली है कि अदेखिए में कि टार कभाडी आटा कर ज्यां जहां बढ़ाट अब्लार भी घाली है जाले चलो यह वहिए कि अल्दमन थार काली आखिए कि मुलन को जो जो होता है